नमस्कार दोस्तों, भारत में क्रिकेट का क्या स्थान है आप तो इसे बखूबी जानते हैं। यहाँ गली गली पर क्रिकेट खेलते बच्चे नजर आते हैं और कुछ तो अपने मेहनत के दम पर भारतीय टीम तक पहुँच भी जाते हैं। और उन्हीं में से एक खिलाड़ी हैं Hrishikesh Kanitkar, जो भारत के लिए क्रिकेट तो खेले लेकिन इनके करियर का अचानक खात्मा हो गया। ऋषिकेश का जन्म 14 नवंबर 1974 को पुणे में हुआ था। ये बाएं हाथ से ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते थे। एक समय ऐसा आया जब भारतीय टीम में एक ऑलराउंडर की काफ़ी ज़रूरत थी और उस कमी को पूरा किया Hrishikesh Kanitkar ने। साल उन्नीस में सिल्वर जुबली कप का आयोजन हुआ, जिसमें भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश की टीमें शामिल थी। 18 जनवरी सन उन्नीस को बेस्ट ऑफ थ्री फाइनल का फाइनल मुकाबला खेला जा रहा था। भारत और पाकिस्तान की टीमें आमने सामने थी, जिसमें पाकिस्तान ने भारत को 314 रन का लक्ष्य दिया। भारतीय टीम इस लक्ष्य तक पहुंचते पहुंचते लड़खड़ा गई थी, लेकिन कानिटकर अभी मैदान पर डटे हुए थे और इस ऐतिहासिक मैच को Hrishikesh Kanitkar ने अंतिम एक गेंद शेष रहते जिता दिया। लेकिन यहाँ से इनके करियर की शुरुआत नहीं बल्कि अंत हुई। इस मैच के बाद ऋषिकेश को भारतीय टीम से बाहर कर दिया गया और केवल चौंतीस वनडे और दो टेस्ट मैच खेलकर ऋषिकेश ने जुलाई 2015 में क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया। ऋषिकेश के बारे में भारतीय पूर्व ऑलराउंडर मनोज प्रभाकर ने कहा था कि इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का वह मैच फिक्स था जिसमें पाकिस्तान को जीतना था, लेकिन ऋषिकेश ने इस मैच को जिता दिया, जिसके कारण इन्हें टीम से बाहर कर दिया गया था।